Hello dosto, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ दो स्पेशल तरह की chutney की recipe share करने जा रही हूँ। इन दोनों ही चटनियों का स्वाद एकदम अलग और अमेजिंग आता है।
ये दोनों ही एकदम ऑथेंटिक रेसिपी हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा।
रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वो भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फटाफट से चलते हैं अपनी चटकारे वाली chutney की तरफ। पहली chutney बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप नारियल लिया है और इसको है ना छील लिया है, मतलब इसके ऊपर जो ब्लैक कलर का छिलका होता है ना उसको हमने हटा कर लिया है।
इसमें एक इंच के जितना अदरक का टुकड़ा, दो चम्मच रोस्टेड मूंगफली।
यहाँ पे ये जो मूंगफली है ना हमें कच्ची नहीं लेनी है, इसको है ना इस तरह से रोस्ट करके ही लेनी है, इसका इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। चार पांच हरी मिर्चें हैं काट के लिए, एक चम्मच फुटानी है, ये ना भुने चने की दाल होती है, और स्वाद अनुसार नमक, और chutney पीसने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। इसकी ना हमें एकदम बारीक मतलब फाइन पेस्ट बनाना है, जितनी बारीक chutney होती है ना उतना उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। देखिए इस तरह से इसकी एकदम बारीक chutney पीस लेनी है। देखो कितनी बढ़िया chutney पीसी है हमारी। देखिए इसे अब हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ पर ना आप कोशिश करें जब भी आप नारियल लेना तो वो कच्चा होना चाहिए, उससे ना chutney बहुत ही टेस्टी बनती है। और कभी-कभी क्या होता है जो थोड़ा बहुत पका हुआ नारियल होता है ना उसका ना टेस्ट भी थोड़ा अलग आता है, और जब हम उसे पीसते हैं तो वो थोड़ा ना अपना ऑयल भी छोड़ देता है। तो ऐसे स्टेज पे अगर आपका नारियल थोड़ा बहुत पका हुआ है तो उसको पीसने के लिए ना आप उसमें पीसते समय थोड़ी आइस क्यूब डाल लीजिए,
इससे वो ऑयल नहीं छोड़ता है।
अभी हम chutney के लिए तड़का बनाएंगे। इसके लिए एक तड़का पैन में वन टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे और जब ऑयल थोड़ा गर्म हो जाए तो उसमें वन टीस्पून राई, वन टीस्पून सफ़ेद उड़द की दाल, एक दो सूखी लाल मिर्च तोड़कर, इन्हें ना ऑयल में डालने से पहले तोड़कर या चाकू से थोड़ी कट मार कर लेना चाहिए, वरना ये ऑयल में जाकर ना फट सकती हैं। गैस की फ्लेम को इस समय बिल्कुल लो कर देना है और इसे थोड़ी सी देर भून लेंगे। और जब ये थोड़ा भून जाए तो इसमें आठ दस करी पत्ते डाल देंगे और उसे भी कुछ सेकंड्स के लिए चलाएंगे और इस तड़के को फटाफट से अपनी chutney के ऊपर डाल देंगे।
इस chutney में रोस्टेड मूंगफली और नारियल का कॉम्बिनेशन ना बहुत ज़बरदस्त लगता है।
बस अभी हम इसे इसमें मिक्स कर देंगे। तो लीजिए हमारी super tasty white coconut chutney तैयार है। देखिए लग रही है ना एकदम गजब की।
दूसरी तरह की chutney बनाने के लिए मैंने एक कप नारियल लिया है। यहाँ पर ना इसको छीलने की ज़रूरत नहीं है।
इसमें बिल्कुल थोड़ी सी, मतलब एक जो छोटी प्याज होती है ना उसके भी एक चौथाई हिस्से से भी कम प्याज डाल देंगे। ट्रेडिशनली ना कई जगह पर इसमें प्याज डाली जाती है।
चार पांच हरी मिर्चें जिनको मैंने कट करके लिया है।
दो टेबलस्पून फुटानी है, एक इंच अदरक का टुकड़ा, स्वाद के अनुसार नमक, ये वन फोर्थ कप ना हरा धनिया है, इसमें ये भी डाल देंगे।
और इसे पीसने के लिए थोड़ा सा पानी डाल देंगे। इसे भी ना हमें बिल्कुल बारीक पीस लेना है। देखिए ये पीस गई है और इसे पीसते समय ना मैंने ऊपर से थोड़ा सा पानी और डाला था। देखिए कितनी बढ़िया बनी है। इसको भी एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जार में थोड़ी सी ना चटनी रह गई थी तो मैंने उसमें थोड़ा पानी डाल के इसमें डाल दिया है। भाई कुछ भी वेस्ट नहीं करना चाहिए, इसको भी इसमें अच्छे से मिला देंगे। अभी फटाफट से इसमें तड़का लगाते हैं। इसके लिए तड़का पैन में वन टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे और जैसे ही ऑयल थोड़ा गर्म हो जाए उसमें हाफ टी स्पून सरसों, ये दो लाल मिर्चें तोड़ के लिए, आठ दस करी पत्ते और इसमें बिल्कुल थोड़ा सा मतलब चुटकी भर हींग डाल देंगे। और हींग डालने के बाद में बस थोड़ी सी देर ही हमें इसे रोस्ट करना है और फटाफट से बिना देर किए हम ये जो तड़का है ना अपनी चटनी के ऊपर डाल देंगे। बस अभी हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो देखिए कितनी जल्दी और कितनी फटाफट से हमारी दो तरह की nariyal ki chutney बनकर तैयार हो गई है। और देखिए ये भी कितनी बढ़िया लग रही है। इस चटनी का टेस्ट भी ना बहुत ही लाजवाब आता है। स्पेशली इसमें जो हम हरा धनिया डालते हैं ना उसकी फ्रेशनेस इसमें बहुत ही अच्छी लगती है।
और साथ ही हम जो इसमें सरसों और हींग का तड़का लगाते हैं ना उसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है।
बस थोड़े से इंग्रेडिएंट के फेरबदल से ही ना ये दोनों ही चटनियों का स्वाद एकदम अलग और अमेजिंग आता है।
ये दोनों ही ना साउथ की ऑथेंटिक रेसिपी है और आप इन्हें इडली, डोसा, उत्तपम, appam किसी के साथ में भी enjoy कर सकते हैं।
अगर आज की आसान सी रेसिपी आपको पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अब तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। Thank you.